नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। ये जो HPSSC का प्रीवियस पेपर है इसका आज हम HPGK का सेक्शन जो है वो डिस्कस करेंगे। और ये जो HPGK का सेक्शन है इसको थोड़ा डिटेल से डिस्कस करेंगे ताकि आपको जो है आपके आने वाले हर एक एग्जाम में हेल्प मिल सके, जैसे कि पहले भी मिलती रही है। तो क्वेश्चन नंबर 121 से अभी हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर बोलते हैं which district headquarter in Himachal Pradesh is located at the highest altitude. तो बोलते हैं हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला मुख्यालय सबसे ऊंचे शिखर पर स्थित है, सबसे ऊंचाई पर स्थित है। जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर जो है वो हिमाचल प्रदेश के सबसे हाईएस्ट एल्टीट्यूड पर स्थित है वो है आपका केलोंग हेडक्वार्टर। ऑप्शन बी सही आंसर है। केलोंग आपको पता है लाहौल स्पीति का हेडक्वार्टर है। किसका हेडक्वार्टर है? लाहौल स्पीति का ये हेडक्वार्टर है। आपने ध्यान रखना है कि लाहौल स्पीति का हेडक्वार्टर क्या है? किन्नौर है। धर्मशाला किसका हेडक्वार्टर है? कांगड़ा का हेडक्वार्टर जो है वो धर्मशाला है। तो ऑप्शन में अगर आपसे पूछा जाए कि कांगड़ा का हेडक्वार्टर क्या है तो धर्मशाला ध्यान रखना। कांगड़ा कांगड़ा का हेडक्वार्टर नहीं है, धर्मशाला इसका हेडक्वार्टर है। नाहन डिस्ट्रिक्ट सिरमौर का हेडक्वार्टर है और रिकोंगपियो जो है वो किन्नौर का हेडक्वार्टर है, ये भी आपने ध्यान रखना है। ये चार हेडक्वार्टर स्थित हो गए। आपने ध्यान रखना है कि, कि किन केलोंग जो है, केलोंग का जो एल्टीट्यूड है वो कितना है। तो केलोंग का एल्टीट्यूड जो है वो 3080 मीटर है। 3080 मीटर इसका जो है वो एल्टीट्यूड है। अगर इन टर्म ऑफ फीट हम बात करें तो 10,100 यानी कि 10,100 जो है इसका फीट में जो है वो एल्टीट्यूड है। तो ये दोनों आपने एल्टीट्यूड ध्यान रखने हैं। और वर्ल्ड का जो हाईएस्ट पुलिंग बूथ है वो कौन सा है? वर्ल्ड का हाईएस्ट पुलिंग बूथ जो है वो भी लाहौल स्पीति में ही स्थित है। डिस्ट्रिक्ट में लाहौल स्पीति का तशीगंग जो है वो वर्ल्ड का हाईएस्ट पुलिंग बूथ है, जो कि 15,256 फीट की हाइट पर स्थित है। तो ये सारे क्वेश्चंस यहाँ से आपके क्लियर हो गए। अगला क्वेश्चन देखिए 122 क्वेश्चन। 122 क्वेश्चन में बोलते हैं Kugti pass connect Lahaul with. तो कुगती दर्रा लाहौल को किसके साथ जोड़ता है? देखो कुगती दर्रे की बात करें तो कुगती दर्रा जो है वो पहले आपने ध्यान रखना है कि ये लाहौल स्पीति में स्थित है। अब ये जब लाहौल स्पीति में स्थित है तो ये लाहौल को भरमौर के साथ जोड़ता है। ऑप्शन सी सही आंसर है। किसको जोड़ता है? लाहौल को भरमौर के साथ जोड़ेगा ये। हिमाचल में और भी दर्रे हैं जो अलग अलग स्थानों को अलग अलग जगह से जोड़ते हैं। तो पहले आप लाहौल को भरमौर से जोड़ने वाले दर्रों को ही याद रखिए। लाहौल को जो दर्रे भरमौर से जोड़ते हैं उनमें कुगती दर्रा आता है, उनमें दुग्गी दर्रा आता है, उनमें छोबू दर्रा आता है, उनमें कालीछो दर्रा आता है, उनमें शिप्तिंग दर्रा आता है। तो जो exam में अभी तक पूछे गए हैं वो कुगती दर्रा पूछा गया है, एक छोबू दर्रा पूछा गया है। तो छोबू दर्रा, कुगती दर्रा तो आपने याद रखने ही रखने हैं। अब देखो आपको पता है कि ज़रूरी नहीं यही क्वेश्चन पूछा जाए, क्वेश्चन किसी भी फॉर्म में एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो कुगती के साथ साथ कालीछो भी ध्यान रखना है, दुग्गी भी ध्यान रखना है।
ये बाकी भी ध्यान रखने हैं आपने। अब कुछ ऐसे दर्रे हैं जो कांगड़ा को भरमौर के साथ भी जोड़ते हैं। कांगड़ा को भरमौर के साथ जोड़ते हैं, निखोरा दर्रा हो गया, सिंगूर दर्रा हो गया, इंद्रहार दर्रा हो गया। निखोरा दर्रा बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, रेयरली पूछा गया, परंतु इसका क्या हुआ कि ये टफेस्ट क्वेश्चन में काउंट हो गया जब भी पूछा गया, तो इसको भी ध्यान रख लीजिए। अब देखो एक और बात आपने ध्यान रखनी है कि कोई भी आपका एग्ज़ाम है, चाहे आप जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हैं, अब ज़रूरी नहीं कि यही क्वेश्चन पूछे जाएं, तो आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो हम बताते हैं ना वो बार बार रिवाइज़ करनी है। किताबों पर आप पढ़ रहे हैं, ऐसा चला है आपका, जब आप यहाँ पर भी रिवाइज़ करेंगे, अपनी किताबों में भी पढ़ेंगे, तो इस बात की मैं गारंटी देता हूँ कि आपके HPGK के 90% क्वेश्चन, अगर HPGK का सेक्शन है तो 90% क्वेश्चन आप ठीक कर कर आएंगे। और अगर हम हिस्ट्री का क्वेश्चन है कोई, तो हिस्ट्री के देखिए आप कम से कम भी अगर आपने किताबों से अच्छी तरह से पढ़ रखी है हिस्ट्री और वीडियोज़ में अच्छी तरह से रिवीजन किया है, तो 80-90% वो भी कहीं नहीं जाता किसी भी सब्जेक्ट का। तो ये थोड़ी सी आपको श्योरिटी करनी होगी। अगला 123 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं Vashisht water spring is located in which district of Himachal Pradesh. तो ये वशिष्ठ पानी का झरना जो है, पानी का गर्म पानी का जो स्रोत है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? ये कुल्लू में स्थित है। कहाँ पर, कौन से डिस्ट्रिक्ट में? कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। ऑप्शन डी सही आंसर है। अच्छा, वशिष्ठ का आपको पता चल गया कुल्लू में स्थित है। ये कौन सी नदी के किनारे स्थित है? ये स्थित है ब्यास नदी के किनारे। और यहाँ पर जो है वो वशिष्ठ ऋषि का मंदिर भी है, ये भी ध्यान रखना है आपने। अच्छा, ये तो हो गया कुल्लू का दर्रा। अब आपने और दर्रे कौन कौन से ध्यान रखने हैं? खीर गंगा, अगर आपसे दर्रा नहीं, खीर गंगा पानी का स्रोत ये पूछ लिया गया खीर गंगा, तो ये भी कुल्लू में स्थित है। अगर आपसे कसोल पूछ लिया गया तो कसोल भी कुल्लू में स्थित है। अगर मान लो आपसे ये पूछता है कोई कि वशिष्ठ ये जो है ये गर्म पानी का स्रोत है कि ठंडे पानी का स्रोत है, तो वो भी ध्यान रखिए कि ये गर्म पानी का स्रोत है। आजकल एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं। तत्ता पानी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, तत्ता पानी सतलुज नदी के किनारे स्थित है, तो ये ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया था। तत्ता पानी जो है वो मंडी में पड़ता है, ये पूछा गया। बच्चों को कन्फ्यूजन हो जाता है, तो मंडी एग्जैक्टली ध्यान रखिएगा, अलाइड सर्विसेज में ये क्वेश्चन पूछा गया था। ये यहाँ से क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं Chuhar valley is located in which district of Himachal Pradesh. की ये जो चुहार घाटी है ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? देखो चुहार घाटी की अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो चुहार घाटी आपके कहाँ पर पड़ती है? ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। कहाँ पर पड़ती है? मंडी में। अच्छा, ऑप्शन ए सही आंसर हो गया। मंडी में एक वैली थोड़ी है, मंडी में तो आपकी इमला बिमला घाटी आती है जो अभी एच एस में पूछी गई थी। मंडी में आपकी कौन सी घाटी आती है? बल्ह वैली आती है, जो मोस्ट फर्टाइल वैली है मंडी की, वो ध्यान रखिए।
आजकल इलेक्शन का टाइम है तो आपने ये भी ध्यान रखना है कि मंडी में जो है वो कितनी विधानसभा की सीट्स हैं। तो मंडी, तो मंडी में दस जो है वो अभी विधानसभा की सीट्स हैं, आपने ध्यान रखना है। इलेक्शंस चले हुए हैं तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। कौन कौन सी हैं इसमें? करसोग आती है, सुंदरनगर आती है, नाचन आती है, सिराज आती है, दरंग आती है, जोगिंदरनगर आती है, धर्मपुर आती है, मंडी आती है, बलह आती है, सरकाघाट आती है। तो ये आपने मंडी की ध्यान रखनी है। आपने एक और बात यहाँ से ध्यान रखनी है कि जो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर थे वो कौन सी सीट से चुने गए थे? तो मुख्यमंत्री चुने गए थे सिराज सीट से, और इस बार उन्होंने कहाँ से नामांकन फाइल किया है? इस बार इन्होंने सिराज से ही जो है अपना नामांकन फाइल किया है, तो वो भी ध्यान रखना है। मंडी मैंने कवर कर दिया। यहाँ पर जब मंडी की डिस्कस हो रही थी तो अपने अपने डिस्ट्रिक्ट के बारे में भी थोड़ी सी नॉलेज रखना आप, वहाँ से भी हेल्प मिल जाती है। ये हो गया डिटेल में। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं most common question, Vedic name of river Beas is. तो ब्यास नदी का वैदिक नाम पूछा गया है। तो हिमाचल में पांच नदियां बहती हैं, अगर इन पांच के वैदिक नाम आपने याद रख लिए और अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं कंटिन्यूसली तो किसी न किसी एग्ज़ाम में एक नंबर आपका पक्का हो जाता है। कहाँ पर ब्यास नदी की बात कर रहे थे तो अर्जिक्या इसका वैदिक नाम है, ऑप्शन डी सही आंसर है। और कालिंदी की बात करें तो कालिंदी जो है वो यमुना का वैदिक नाम है। किसका? यमुना का ये वैदिक नाम है। अगर हम अस्किनी की बात करें तो अस्किनी जो है वो चेनाब का वैदिक नाम है। अगर हम विपाशा की बात करें तो विपाशा जो है वो ब्यास का वैदिक नाम है। ठीक है, ये चार नदियां हो गई। एक नदी कौन सी बच जाती है? एक नदी बच जाती है रावी नदी। रावी नदी का वैदिक नाम पुरुषानी है, वो ध्यान रखना है। थोड़े दिन पहले ही हमने क्या क्वेश्चन पढ़ा था, हमने क्वेश्चन पढ़ा था एक मंडी की, मंडी ब्यास की सहायक नदी से रिलेटेड। तो ब्यास की सहायक नदी हमने जो पढ़ी थी वो थी मानूनी। मानूनी जो है वो किसकी सहायक नदी है? मानूनी ब्यास की सहायक नदी है। और ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में बहती है? तो ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में बहती है। इसके अलावा ब्यास की और भी सहायक नदियां हैं। ब्यास की सहायक नदियों में जो है वो पार्वती आता है, मल्लाना आता है, सोलंग आता है, मनालसू आता है, फूजल आता है, मानूनी आता है, चक्की आता है, गज, बनेर, बाणगंगा, न्यूगल, बिनवा, सुकेती, बनेड़, तीर्थन, हंसा, बेना, ये सब नदियां जो हैं इसकी सहायक नदियों में आती हैं। और ब्यास नदी निकलती कहाँ से है? रोहतांग दर्रे के समीप से निकलती है। रोहतांग दर्रे का पुराना नाम इसको भृगुतंग के नाम से भी जाना जाता है, रोहतांग दर्रे को, ये भी ध्यान रखिएगा। और ये सतलुज नदी के साथ आगे चलकर मिलती है। सतलुज के साथ जो है ये हरी का पत्तन नामक स्थान में जाकर मिलती है, जो कि पंजाब में कहीं पड़ता है। ये सारे क्वेश्चन यहाँ से क्लियर हो गए। आगे क्वेश्चन में देखिए बोलते हैं यहाँ पर which district of Himachal Pradesh has been declared aspirational district by NITI Aayog. तो पहले ध्यान रखना है कि हिमाचल का एकमात्र एक ही डिस्ट्रिक्ट ऐसा है जिसको एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट में शामिल किया गया है। वो डिस्ट्रिक्ट है आपका चंबा डिस्ट्रिक्ट। और इसको किसने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट में शामिल किया है? नीति आयोग के रिकमेंडेशन पर। नीति आयोग ने किया है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की कैटेगरी में चंबा को ऐड। और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने जो था वो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम जो था वो लॉन्च किया था। ये जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम इन्होंने लॉन्च किया था, ये कब किया था? ये 2018 में इन्होंने लॉन्च किया था। कब? 2018 में। ये आपने ध्यान रखना है कि 2018 में ये प्रोग्राम शामिल किया, लॉन्च किया गया। और ये प्रोग्राम जो सरकार के द्वारा चलाया गया था, इसका उद्देश्य क्या था? इस प्रोग्राम का उद्देश्य ये था कि हिमाचल प्रदेश के जो कम विकसित ज़िले हैं या पूरे ओवरऑल इंडिया में जो कम विकसित ज़िले हैं, उनको बहुत ही जल्दी और बहुत ही प्रभावी ढंग से जो है वो बदलना है, उनके उनमें चेंजेस लानी है। तो चंबा एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट हिमाचल में जो था वो माना गया कि इसमें जो है वो ये कम विकसित है और इसको बड़े जल्दी बदलने की ज़रूरत है। 2018 में बदला था, चार सालों में अगर कुछ परिवर्तन हुए होंगे इस प्रोग्राम के तहत, क्योंकि इस प्रोग्राम के तहत जो है वो राज्यों को सहायता भी दी जाती है केंद्र सरकार के द्वारा और स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट की जो भी इंपॉर्टेंट योजनाएँ हैं उस यहाँ पर चालू की जाती हैं, लगाई जाती हैं और वहाँ से सहायता डेफिनेटली मिलती है। चंबा की भी बात हो रही है तो चंबा में कितनी जो है वो विधानसभा की सीट्स आती हैं, कॉन्स्टिट्यूएंसीज आती हैं, तो चंबा में पाँच कॉन्स्टिट्यूएंसीज आती हैं। ये ध्यान रखना है, चंबा में पाँच कॉन्स्टिट्यूएंसीज आती हैं। इनमें चुराह आता है, भरमौर आता है, चंबा खुद आता है, डलहौजी आता है और भटियात आता है। तो ये आपने ध्यान रखनी है कि चंबा में पाँच जो हैं ये सीट्स आती हैं और ये पाँचों की पाँचों सीट्स इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इलेक्शन पर फोकस ना करते हुए। 105 नंबर क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं in which four district of Himachal Pradesh nutrition campaign was run in first phase. तो न्यूट्रिशन कैंपेन एक चलाया गया जो हिमाचल के कुछ जिलों में पहले फेज में चलाया गया था। तो ये किस किस ज़िले में चलाया गया था? ये चंबा में चलाया गया था, शिमला में चलाया गया था, हमीरपुर में चलाया गया था, सोलन में चलाया गया था। ये इन पाँच जिलों में इनिशियली जो था वो पहले फेज में लॉन्च किया गया। अब न्यूट्रिशन कैंपेन की बात करेंगे तो यहाँ नाम से पता चल रहा है कि जो न्यूट्रिशन है वो दी जाएगी, यानी कि पोषक अभियान चलाया गया है, पोषण अभियान चलाया गया है। तो पोषक तत्वों की जो कमी रह जाती है महिलाओं में, बच्चों में, उसको पूरा करना ही इसका एम रहा होगा। परंतु हम यहाँ से अभी इलेक्शन का टाइम है तो हम यहाँ पर भी विधानसभा की सीट्स की बात कर लेते हैं, क्योंकि अभी रिवाइज हो गया हो गया, फिर इलेक्शन के बाद बड़े कम चीज़ें ये रिवाइज होती हैं। चंबा की आप जान चुके हैं, शिमला, हमीरपुर, सोलन की जान लीजिए। शिमला से अगर हम बात करें तो आठ विधानसभा की सीट्स आती हैं। कौन कौन सी आती हैं? शिमला से चौपाल आती है, ठियोग आती है, कसुम्पटी आती है, शिमला आती है, शिमला रूरल आती है, जुबरहट्टी आती है, रामपुर आती है, रोहड़ू आती है। ये आती हैं आठ सीट्स शिमला से। और हमीरपुर से कितनी आती हैं? तो हमीरपुर का आपने ध्यान रखना है कि पाँच आती हैं। हमीरपुर से हमीरपुर खुद आता है, सुजानपुर आता है, भोरंज आता है, बड़सर आता है, नदौन आता है। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि बड़सर कहाँ पर स्थित है? हमीरपुर में स्थित है। नदौन कौन सी नदी के किनारे स्थित है? ब्यास नदी के किनारे स्थित है।
सोलन की बात करें उस तरह से तो सोलन में अर्की आती है, नालागढ़ आती है, सोलन खुद आती है, कसौली आती है और दून आती है। ये पांच सीट्स सोलन में भी आती है। तो ये भी ध्यान हो गई यहाँ से आपको, ये पता चल गया आपको। बस ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ही ध्यान रखिए यहाँ से। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं Bhootnath temple is located at. Bhootnath मंदिर जो है वो कहाँ पर स्थित है? भूतनाथ मंदिर की अगर हम बात करें तो ये मंदिर जो है आपका मंडी में स्थित है। ऑप्शन ए सही आंसर है। अब ये मंडी में स्थित है, ये मंडी में बना हुआ है तो किसके द्वारा बनवाया गया है? राजा अजबर सेन ने इस मंदिर का निर्माण करवाया है और ये मंदिर शिखर आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ है, ये भी ध्यान रखना है। मंडी में कौन कौन से मंदिर आते हैं? मंडी में पंचवक्रता मंदिर आता है, मंडी में शिकारी देवी मंदिर आता है, मंडी में माधोराव मंदिर आता है, मंडी मंडी में श्यामा काली मंदिर आता है, मंडी में पराशर मंदिर आता है। ये मंदिर तो आते हैं मंडी में, तो ये मंदिर आपने ध्यान रखने हैं। अब मंडी के मंदिर के अलावा आपने क्या ध्यान रखना है? मंडी के मंदिर के अलावा आपने ध्यान रखना है कि मंडी शहर की स्थापना किसने करवाई थी। तो मंडी टाउन जो है, मंडी टाउन की स्थापना राजा अजबर सेन के द्वारा करवाई गई थी। राजा अजबर सेन आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। मंडी जो है वो सुकेत की ही शाखा है एक, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो मंडी सुकेत की ही शाखा है, ये ज़रूर ध्यान रखें। और मंडी रियासत की स्थापना किसने की थी, ये तो क्वेश्चन बन जाता है। मंडी रियासत की स्थापना किसने की थी, आप ही कमेंट करके बता दीजिए, आपका भी रिवीजन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए 95 नंबर क्वेश्चन, बोलते हैं Rumal is famous handicraft of which district of Himachal Pradesh. तो रुमाल जो है आपको पता है चंबा का एक फेमस जो है वो हैंडीक्राफ्ट माना जाता है और ललिता वकील इससे जुड़ी हुई थी, इनको जो है वो पद्मश्री अवार्ड दिया गया अभी। तो ये भी आपने ध्यान रखना है कि ललिता वकील के आर्ट के साथ जुड़ी हुई हैं, ये हैंडीक्राफ्ट रुमाल के साथ जुड़ी हुई हैं और चंबा से संबंध रखती हैं। और चंबा की महेशी देवी भी ध्यान रखना है, इसको इनको जो है वो मास्टर और क्राफ्ट के लिए अवार्ड दिया जा चुका है नेशनल लेवल पर और 1965 में इनको ये अवार्ड दिया गया था, ये भी ध्यान रखिए। और आपने ध्यान रखना है कि चंबा रुमाल ही नहीं, चंबा पेंटिंग भी जो है वो फेमस है। तो चंबा पेंटिंग हो गई, चंबा रुमाल हो गई, ये दोनों फेमस है। चंबा पेंटिंग को राजा उदय सिंह के कार्यकाल के दौरान शरण दी गई थी, वो भी क्वेश्चन बनता है, तो वो भी आपने ध्यान रखना है। ये क्वेश्चन हो गए। अगला क्वेश्चन है Vashishtha temple is located at. तो वशिष्ठ मंदिर कहाँ पर स्थित है? अभी हमने स्टार्टिंग में ही वशिष्ठ गर्म पानी का झरना डिस्कस किया था, मैंने कहा था ना कि क्वेश्चन लिंक होते हैं कहीं ना कहीं से। तो वशिष्ठ मंदिर की बात कर रहे हैं यहाँ पर, वशिष्ठ मंदिर मनाली में स्थित है, ऑप्शन डी बी सही आंसर है। अभी देखो हमने वशिष्ठ के बारे में पढ़ा कि ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में स्थित है। अब यहाँ से क्लियर हो गया आपका क्वेश्चन कि ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू के मनाली में एग्जैक्टली स्थित है और आपको ये भी पता चला कि ऑप्शंस में कुल्लू और मनाली दोनों दिए जा सकते हैं, तो बिल्कुल कंफ्यूजन अब नहीं होना चाहिए। मनाली में और क्या स्थित है? मनाली में राहला वाटरफॉल स्थित है, ठीक है, राहला वाटरफॉल आपने ध्यान रखना है। मनाली में माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट स्थित है, जिनका नाम जिसका नाम अटल बिहारी वाजपेयी माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट है, वो भी मनाली में स्थित है। मनाली में अगर आपसे पूछा जाए कि मनाली में कौन सी नदी बहती है, मनाली किस नदी के साथ स्थित है, तो मनाली एग्जैक्टली ब्यास नदी के साथ स्थित है। और आपने ध्यान रखना है कि ये जो आपका डिस्ट्रिक्ट कुल्लू है, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में मनाली जो है एक विधानसभा की सीट है। मनाली के अलावा डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में कुल्लू एक मनाली की सीट है, बंजार एक मनाली की सीट है और आनी एक मनाली में सीट है। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो आपने ध्यान रखना है वो क्या रखना है कि कुल्लू में जो है वो मनाली एक विधानसभा की सीट भी है साथ साथ में। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से हो गए। हर बार की तरह कुछ हिंदी इंग्लिश के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लीजिए। 165 क्वेश्चन से हम स्टार्ट करते हैं। इंग्लिश का क्वेश्चन है, बोलते हैं mountain tops are covered dash snow in winter. तो यहाँ पर होगा mountain cover, mountain tops are covered with होगा snow in winter. Option D सही आंसर है। आगे एंटोनियम पूछा गया है वेलेरस का, तो इसका एंटोनियम इनके अपोजिट मीनिंग होगा टिमिड। ऑप्शन डी सही आंसर है। वे, वेलारस जो है ये क्या होता है, ये होता है वीरतापूर्ण या आप बहादुरी, बहादुरी पूर्वक कह लीजिए। और टिमिड क्या होता है, टिमिड कायर आप कह लीजिए, डरपोक आप कह लीजिए, ये आप होता है। आगे ईडियम का मतलब पूछा गया है टू नकल अंडर। तो नकल अंडर का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है टू सबमिट। ऑप्शन बी सही आंसर है। आगे शुद्ध शब्द बताना है 168 में आपको, तो उर्मी किस तरह से लिखा जाता है, उर्मी लिखा जाता है ऑप्शन सी कुछ इस तरह से। और आगे समास है तो निडर में कौन सा समास होगा, निडर में आपका अव्ययीभाव समास होगा और ये बहुत बार रिपीट हुआ है निडर, तो इसको नोट कर लीजिए, आगे भी रिपीट होगा किसी न किसी एग्जाम में डेफिनेटली। आगे बोलते हैं रिक्त का उपसर्ग शब्द है, तो रिक्त का उपसर्ग सर्व शब्द है अतिरिक्त। अतिरिक्त अगर आपसे पूछा जाए अतिरिक्त में कौन सा प्रत्यय है, तो प्रत्यय अगर आपसे पूछा गया ना तो प्रत्यय अतिरिक्त में रिक्त है। और रिक्त का उपसर्ग अगर आपसे पूछा गया तो रिक्त का उपसर्ग अतिरिक्त है। इसमें कंफ्यूजन मत रखना बिल्कुल भी। ये सारा का सारा क्लियर हो गया आपका। और आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। तो so that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.